पूर्मी स्लाइब इस्टेगल में आपका स्वागत है होली की धेर सारी सुपकामना है आप सभी को आज मैं आप लोगों से सेयर करूंगी कि मैं अपने लड़ु गोपाल जी के साथ कैसे होली मनाती हूं तो आप लोग देखिए और आप लोगों का एक लाइक एक कमेंट जो बहुत ही जादा फोट साहित करता है तो इसी तरह से आप लोग अपना प्यार बनाए रखिए मेरे साथ तो चलते हैं रड़ु गोपाल जी की तरफ कैसे गोली मनाते हैं रड़ु गोपाल जी के साथ बहते हैं मुरे काना मुरे पिश्रा खुल ने लिया है और यह तो बहुत प्यारी बाल्टी है और यह पिछकारी है इससे हमारे लड़ु को पाल खेलेंगे होली और यह देखिए हमने ठंड़ई भी बनाई है और अब हम लगाएंगे कलर तो उनके चरणों में कलर हम लगाते हैं क कन्हिया जी के ये देखिए हम उनके चरणों में कलर लगा दिया है अब हम लड्डू गोपाल जी के चरणों में कलर लगाएंगे अब उनके हम मुख पर लगाएंगे कलर यह देखिए हमने कलर लगा दिया है कन्हिया जी के मुख पर भी कलर और लड्डू गोपाल जी को भी हमने कलर लगा दिया यह देखि kommen бы अब थेलेंगे फूलों से हो ली, तो ये फूल है, अब हम डालेंगे अपने कनी के उपर इस तरह से, ये देखिए, हमने सारे फूल डाल दियें थे, और हम डालेंगे लड्डु गोपाल जी के उपर ये देखिये हमने डाल दियें, लड्डू गोपाल जी के उपर भी सारे फूल और ये भी फूलों से हम इसी तरह से डालेंगे कनिया जी के उपर फूल और लड्डू गोपाल जी के उपर भी फूल हम इसी तरह से डाल देते हैं ये हो गई फूलों की होली कनिया जी को फूलों की होली बहुत ही पसंद होती है ये दिखिए हमने फूलों से हुली खेल ली है अब बारी आती है पिछकारी से अब हम थोड़ा सा डालेंगे कनिया जी को गेली हुली करेंगे थोड़ी सी हमने डाल दी है पिछकारी से अब हम उठाएंगे फोल डाल दी यह भी अब यह गिली होली यह भी हम थोड़ा सा डाल देते हैं कनिया जी के यहां अब यहां राधरानी है इनके पर भी हम फूलों की फूली कर देते हैं इन्हें भी हम कलर लगा देते हैं और यह देखिए हमने कलर लगा दिया है इन्हें भी गुलाल हमने लगा दिया है